हलो दोस्तो, वेलकम टू माई चैनल, आज मैं आप सभी के लिए लाया हूँ इंगलिश हॉन बिल चैप्टर, दे ब्राउनिंग वर्जन, रिटन बाई टेरेंस रेटीगन मैं आज आपको इसकी फुल सम्दी विद कॉशन आंसर करवाऊँगा सबसे पहले मैं आपको इस चैप्टर के मेन केरेक्टर एक्स्टेंट कर देता हूँ फर्स्ट मिस्टर क्रॉकर हैरिस, मिस्टर क्रॉकर हैरिस एक स्ट्रिक्ट और डिसेप्लेंट टीचर है जो अपने वर्ग को बहुत अच्छे से करते हैं Next character है Millie, Millie Mr. Crocker की wife है जो 30 year old है Third character है Frank, Frank जो Teplow है उसके Science teacher है और वे Harris के साथ ही उसी के school में Harris के साथ ही work करते है as a Science teacher Next character है Teplow का, Teplow एक student है जो 16 year old है तो चलिए शुरू करते हैं इसकी समड़ी एक दिन Teplow क्या school में नहीं गया था तो उसका work pending था तो Mr. Crocker Harris ने कहा कि तुम work करने आना तो जब Teplow work करने जाता है तब वहाँ Crocker Harris नहीं होते वो कही काम से बाहर गए होते है तो वहाँ पे बैठता है Crocker जो Teplow है वो अपना work कर रहा होता है और वो Crocker Harris का weight करता है तो फिर Frank आता है Frank कौन है दोस्तों Science teacher है तो Teplow के पास आता है और उससे पूछने लगता है कि Crocker Harris की qualities क्या है तो यह कहता है मैं Teplow की वो अच्छे हैं मुझे तो पसंद है भले वो थोड़ा discipline है strict है लेकिन वो अपने work को बहुत अच्छे करते हैं तो अंदर ये अंदर Frank को jealous फील होता है कि Crocker Harris की सब तारीफ करते हैं और उनका student पे अच्छी पकड़ है तो फ्रेंग बहुत jealous फील करता है और उससे अलग ही अलग question करता है और उस टैपलो से कहता है कि तुम लोग Crocker Harris का मजाक क्यों नहीं उड़ाते तो टैपलो कहता है सिर्फ मैंने एक ही बार मजाक उड़ाया और उसके बाद मैंने कभी मजाक नहीं उड़ाया फिर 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 फ्रेंग कहता है टैपलो को कि जाओ अभी Crocker Harris नहीं आएंगे तुम दोड़ी दे गुल्फ खेलाओ बाहर fresh हो आप तो टैपलो कहता है नहीं क्योंकि वो Crocker Harris का student पे बहुत पकड़ती और वो डरता था प्रोकर Harris से इसलिए वो बाहर खेलने भी नहीं गड़ा फिर जो Crocker Harris की वाइफ है मिली आती है मिली कहती है कि आप टैपलो से कि तुम जाओ खेलाओ लेकिन तब भी टैपलो मना कर देता है इतना डर रहा था प्रोकर Harris से तो फिर मिली कहती है कि जाओ तुम मेरे लिए medicine ले आओ ताकि जो blame आएगा Crocker Harris जो डाटींगे मुझे डाटींगे तुम जाओ medicine के बाहर medicine लेने मिली भेश देती है ताकि वो थोड़ा बाहर की हवा खाले फ्रेश भी हो जाए फिर वो बाहर चले जाता है तो हमें मतलब एक message भी इसमें मिलता ही कि अब हमें अपना work जिस प्रकार Crocker Harris करते हैं Crocker Harris ने किया है कि हमें हमारा work बहुत अच्छे से करना चाहिए हमें अमारे work में एकदम focus होना चाहिए और इसे जो हमारा profession है उसको बोज नहीं बनाना है जो profession होता है उसको love से बहुत अच्छे से तरीक कैसे करना चाहिए तो यह थी दोस्तों पूरी समदी the browning version की अब मैं आपको इसके question answer खरवा देते question one comment on the attitude sown by Teplow towards Crocker Harris अब attitude क्या था टेपलो का Crocker Harris के उपर टेपलो का attitude अच्छा था उसने कहा था कि मुझे Crocker Harris पसंद है like करता था और मतलब उसने कहा कि student पे पकड़ थी और वो बहुत एक strict teacher है disciplined है और अपने work को बहुत प्यार से करते हैं next question does Frank seem to encourage Teplow's comment on Crocker Harris हाँ वो बार बार क्या कर रहा था उक्सा रहा था टेपलो को कि आप Crocker Harris का मजा पुड़ा हो क्योंकि Frank जो science teacher था वो Crocker Harris से jealous feel करता इसलिए उसने टेपलो को ऐसा कहा next question what do you gather about Crocker Harris from the place अब हमें क्या मिला Crocker Harris से हमें ये मिला कि किस प्रकार Crocker Harris मतलब बच्चों के भविश्य बनाने के लिए strict रहते थे disciplined रहते थे लेकिन वो बहुत like करते थे सबको और हमें ये भी information ये ये भी हमें सीखने मिलता है कि हमें अपना काम बहुत अच्छे तरीके से करना चाहिए talking about the top text question one talking about teachers among friends अब आप अपने teachers के अपने friends के साथ अपने teachers के बारे में सब friends मिलके या कह सकते हो अपने teacher के बारे में चर्चा करें next question the manner you adopt when you talk about a teacher to other teachers जो manner हमें adopt करना चाहिए जो manner होता है जैसे Frank Crocker Harris के बारे में jealous feel कर दाता है ऐसा नहीं हमें teacher दूसरे teacher को एक दूसरे से respect करनी चाहिए reading plays is more interesting than studying science बिलकुल plays पढ़ना ज्यादा अच्छा है science study करने का क्योंकि play में हमें मजा आता है और यह हमें message भी send करता है तो यह थी दोस्तों इस play की पूरी summary with question answer thank you